शुभ विचार। जीवन में उन सपनों का कोई महत्व नहीं है जिनको पूरा करने के लिए अपनों से ही छल करना पड़े। मेरे प्यारे विद्यार्थियों, सुप्रभात। मैं हूं डॉक्टर छोटेलाल गुप्ता, असिस्टेंट प्रोफेसर, विभागाध्यक्ष, हिंदी विभाग, जमुनीलाल महाविद्यालय, हाजीपुर, वैशाली। आज के हिंदी क्लास में श्रृंगार रस के महाकवि बिहारी के जीवन परिचय पर विचार विमर्श करूंगा। अब आप ध्यान से सुने। बिहारी श्रृंगार रस के रस सिद्ध कवि हैं। उन्होंने एकमात्र ग्रंथ बिहारी सतसई की रचना की, जिसमें सात सौ तेरह दोहे हैं। उन्होंने दोहे जैसे छोटे छंद में इतने अधिक भावों को समावेश किया है कि आलोचकों को उनके विषय में यह कहना पड़ा है, बिहारी ने गागर में सागर भर दिया है। उनकी सतसई के बारे में ये अक्सर बातें कही जाती है। सतसैया के दोहरे जयो नावक के तीर, देखन में छोटे लगे घाव करे गंभीर। जो कवि जितना शास्त्रज्ञ, पंडित एवं प्रतिभा संपन्न होगा, उसकी कविता में उतनी ही व्यापकता, विशुद्धता एवं बहुज्ञता उपलब्ध होगी। बहुज्ञता का अर्थ है विविध विषयों की जानकारी। बिहारी प्रतिभा संपन्न कवि होने के साथ साथ विविध विषयों की जानकारी से संपन्न लोक एवं शास्त्र में निपुण कवि थे। उनके द्वारा रचित दोहों में विविध विषयों की जानकारी समाहित है। यह जानकारी एक ओर तो उनके लोक ज्ञान का परिचय देती है, तो दूसरी ओर विविध शास्त्रों यथा आयुर्वेद, ज्योतिष, गणित, चित्रकला, इतिहास, पुराण, राजनीति एवं नीति शास्त्र की जानकारी की भी परिचायक है। बिहारी की अनुभूतियां जितनी सशक्त है, उनकी अभिव्यक्ति कौशल भी उतनी ही सफल है। बिहारी राजा जय सिंह के दरबारी कवि थे। एक किस्सा राजा जय सिंह से जुड़ा बड़ा प्रचलित है। राजा जय सिंह अपनी नवविवाहिता रानी के प्रेम में इतने डूब गए थे कि वे अपनी राजकाज की सारी सूझबूझ गंवा बैठे थे। वे महल से बाहर भी नहीं निकलते थे और राजकाज की ओर कोई ध्यान नहीं देते थे। ऐसे विकट समय में बिहारी की एक श्रृंगारिक अनुयुक्ति ने राजा को सचेत कर कर्तव्य पथ पर अग्रसर कर दिया। वह दोहा है, नहीं पराग नहीं मधुर मधु, नहीं विकास ही काल, अली कली ही सौ विधियो, आगे कौन हवाल। अर्थात इस समय न फूल में पराग है, न तो मीठी मधु ही है, फिर भी अगर अभी से भौरा फूल की कली में ही खोया रहेगा तो आगे न जाने क्या होगा। हे राजन, अभी तो रानी नई नई हैं, अभी तो उनकी यौवन अवस्था आनी बाकी है। अगर आप अभी से ही रानी के प्रेम में डूब जाओगे तो यौवन अवस्था आने के बाद आपका क्या हाल होगा। इस दोहे ने राजा जय सिंह की आंखें खोल दी। राजा जय सिंह महल से बाहर आए और राजकाज संभाले। वे बिहारी के दोहे से इतना प्रभावित हुए कि उन्हें अपना राज दरबारी कवि घोषित किया। बिहारी के हर एक दोहे पर उन्हें राज दरबार की ओर से एक एक सोने की असरफियां प्रदान की जाती। बिहारी के श्रृंगार संबंधी दोहे अपनी सरल व सशक्त अभिव्यक्ति के लिए विशेष समझी जाती है। इन दोहों में संयोग एवं वियोग के मर्मस्पर्शी चित्र प्रस्तुत किए गए हैं। महाकवि बिहारी के दोहों में नायिका भेद, भाव, विभाव, अनुभाव, रस, अलंकार आदि सभी दृष्टियों से खूबसूरत अभिव्यक्ति देखने को मिलती है। कविताओं में श्रृंगार रस की अधिक से अधिक प्रयोग देखने को मिलता है। बिहारी ने अपनी सभी रचनाएं ब्रज भाषा में लिखी है। इनकी भाषा साहित्यिक होने के साथ साथ मुहावरेदार भी है। इन्होंने अपनी रचनाओं में मुक्तक शैली का प्रयोग किया है। बिहारी का जन्म 1603 ईस्वी में ग्वालियर के पास बसुआ गोविंदपुर गांव में माना जाता है। उनके पिता का नाम पंडित केशवराज चौबे था। बचपन में ही ये अपने पिता के साथ ग्वालियर से ओरछा नगर आ गए थे। यहीं पर इन्होंने आचार्य केशव दास से काव्य शास्त्र की शिक्षा प्राप्त की और काव्य शास्त्र में पारंगत हो गए। बिहारी के गुरु स्वामी बल्लभाचार्य जी थे और इनके काव्य गुरु आचार्य केशवदास जी थे। कवि बिहारी का विवाह मथुरा के किसी ब्राह्मण कन्या से हुआ था। इनके कोई संतान न होने के कारण इन्होंने अपने भतीजे निरंजन को गोद लिया था।
बिहारी का बचपन बुंदेलखंड में बीता और जुआ अवस्था ससुराल मथुरा में बीता। बिहारी हिंदी साहित्य के ऐसे महान विभूति हैं जिन्होंने अपनी एकमात्र रचना के आधार पर हिंदी साहित्य जगत में अमिट छाप छोड़ी है।